नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल ग्रीन ट्रेडर में। और ये रिलायंस की चर्चा करेंगे हम। ये हमारी रूटीन वीकली वीडियो होती है और रिलायंस को हम हर वीक एनालाइज करते हैं क्योंकि रिलायंस का बहुत बड़ा पार्टिसिपेशन रहता है निफ्टी को दिशा देने में। और आपने देखा होगा लास्ट वीक में रिलायंस ने क्या जबरदस्त रैली की है। तो जो पिछला हमारा एनालिसिस था, जो वीकली एनालिसिस था, जो लास्ट या सैटरडे या संडे को जब मैंने किया था, तो ये लाइन तो मैं आपको लगभग पिछले दो से तीन महीने से दिखाता आ रहा हूँ कि भैया एक चैनल में ये डाउनवर्ड मूवमेंट बनाता आ रहा है, तो प्लीज इसको मार्क करके रखिए। इसमें या तो ये ऊपर की तरफ ब्रेकआउट कब देता है। तो यहाँ पे अपने पिछले वीक में आपको देखा, अगर मैं आपको डेली चार्ट पे दिखाता हूँ तो ब्रेकआउट किस दिन दिया है इसने, ये है दोस्तों देखिए डेली चार्ट आपका। डेली चार्ट में आप देखेंगे, ये देखिए करेक्ट, ये पूरी रेजिस्टेंस थी, ये ये भी रेजिस्टेंस। अब इसको इसने ब्रेकआउट देके क्लोजिंग दी है, वो भी थर्सडे वाले दिन, ठीक है। और इसी दिन हमारी वीकली कैंडल भी क्लोज हुई, ये सबसे बड़ी बात थी। तभी आपको दिख रहा होगा ये जो ब्रेकआउट है, ठीक है, रेजिस्टेंस ले रहा था यहाँ पे, बट थर्सडे वाले दिन खुला और ऊपर की तरफ ही क्लोज करके भाग गया और बढ़िया तेजी देखने को मिली। मुझे लोगों के मैसेज भी आए, बोला सर रिलायंस ने ब्रेकआउट दे दिया, रिलायंस ने ब्रेकआउट दे दिया इसी लाइन के ऊपर ओपन हुआ। और जैसे ही इसने इसको क्रॉस किया two four two four three three, मैंने ये two four three zero के करीब आपको बताया था लास्ट वीक कि इस लेवल पे नजर बना के रखिएगा क्योंकि यही वीकली चार्ट पे निकल के आ रहा है। अगर आप वीकली चार्ट को देखेंगे तो लेवल ये देखिए टू फोर थ्री जीरो, यहाँ राइट साइड में दिखेगा आपको, ध्यान से देखिएगा, ये देखिए, ठीक है। तो ये लेवल पर नजर बना के रखिएगा, इसके ऊपर निकलते ही रिलायंस का ब्रेकआउट है। तो टू फोर थ्री जीरो को इसने थर्सडे को पार किया और ये कितने महीने भैया, ये देखिए सितंबर, ये है आपका अक्टूबर, ये है नवंबर, नवंबर से इस चैनल में ये लास्ट ईयर नवंबर, और लगभग नवंबर चौथे महीने में आके इसने ब्रेकआउट दिया। तो अब भैया इसमें ट्रेड कैसे किया जाए, टारगेट तो इसके कहाँ के खुलते हैं वो सुन लीजिए आप। टारगेट इसके खुल जाते हैं यहाँ तक के, और ये लेवल निकल के आता है आपका twenty six seven zero, two six seven zero, यहाँ तक के टारगेट ओपन हो जाते हैं। दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, एनालिसिस को देखिएगा, क्योंकि जो लोग क्या कहते हैं वो होते हैं ना बेवकूफ, मूर्ख, मैं उनको बोलूंगा, शेयर मार्केट में लूटने के लिए बने। यहाँ ब्रेकआउट दिया, कल क्या करेंगे, अच्छा जीटी ने तो छब्बीस टू सिक्स सेवन जीरो बताया है, सत्ताईस सौ की सी ले लेता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा दिमाग होगा किसी में तो वो अप्रैल की ले लेगा, नहीं तो जो महामूर्ख होगा वो मार्च की ले लेगा, ठीक है।
सच्चाई बता रहा हूं, काफी लोगों को चिढ़ हो रही होगी सुन के। भैया ऐसे ट्रेडिंग नहीं होती, कॉल पुट बनाई आपको लूटने के लिए। टारगेट ओपन हो जाते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि अंधविश्वास करके हंड्रेड परसेंट यहीं तक आएगा, ठीक है। चलो आपने ले भी लिया तो भैया चौबीस सौ इसका एस एल है, इसके नीचे जाते ही कोई ब्रेकआउट नहीं है, फिर ये फिर ये फेक ब्रेकआउट है, ठीक है। और मार्केट में हंड्रेड परसेंट कुछ नहीं होता। आप टेक्निकल पे, एक मैं आपको सच्चाई बता रहा हूँ, ठीक है, ट्रेडिंग क्या चीज है थोड़ा सा आपको ज्ञान लग रहा होगा। ट्रेडिंग है एक प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच, ठीक है, एक प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच की बात कर रहा हूं, ये है ट्रेडिंग। इस वर्ड को आप समझ गए ना, इस वर्ड को आप समझ गए आप, तो हमेशा ट्रेड लेने से पहले आप अपना एस एल डिसाइड करने लग जाओ। और प्रोबेबिलिटी कभी भी हंड्रेड परसेंट नहीं होती है किसी भी चीज की, बस आप प्रोबेबिलिटी कितनी ज्यादा है उस तरफ आप ट्रेड लेते हैं। ये चीज जिसको समझ में आई, फर्स्ट बेसिक स्टेप है ट्रेडर बनने का। तो ये इसने ब्रेकआउट दिया है, तो एक प्रोबेबिलिटी बन रही है कि भैया जिस रेंज में ये था उसका इसने ब्रेकआउट दिया है, अब ये ऊपर जा सकता है। ये प्रोबेबिलिटी बनती है, समझिए, प्रोबेबिलिटी कभी हंड्रेड परसेंट नहीं होती। तो अब ये प्रोबेबिलिटी बन रही है, आपको इस पर ट्रेड लेना है। सिंपल सी बात है, टू फोर एट वन तो ये ऑलरेडी स्क्रीन पे है, टू फोर एट वन ये ऑलरेडी स्क्रीन पे है, तो इसके सामने जो रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है पच्चीस सौ, वो टारगेट कहां तक के ओपन हो रहे हैं two six seven zero, in fact इसके ऊपर भी ओपन हो रहे हैं, बट फिलहाल नजदीक में आप इसको ही रखिए। तो आपने इसके लिए प्ले कैसे करना है वो आपकी डिसाइड करेगी कि आप प्रॉफिट बनाएंगे कि लॉस बनाएंगे, ठीक है। अब पहली बात तो सेकंड लास्ट वीक हो जाएगा मार्च का, तो मार्च के ऑप्शन में घुसने का नहीं, ठीक है, जो एक्सपीरियंस नहीं है जिनको, सिंपल सी बात है, ठीक है। और जिनको एक्सपीरियंस नहीं है मैं तो उनको सलाह देता हूँ कैश में ट्रेडिंग करिए भाई, चाहे आप रिलायंस का पाँच हज़ार में दो स्टॉक पर ट्रेडिंग करिए। अब इसकी पोजीशन कैसे लेनी है, पोजीशन लेनी है पच्चीस सौ के ऊपर ये जाता है, एस एल डालिए टू फोर एट जीरो और इसको बाय करिए, आपके टारगेट है पच्चीस सौ पचास, पच्चीस सौ अस्सी, छब्बीस सौ और ये आगे का टारगेट है। बट फिलहाल नेक्स्ट वीक के लिए आप इतना ही रखिए और लॉक कीजिए प्रॉफिट को। मार्केट में सबसे बड़ा लॉस होने का कारण है प्रॉफिट ना लॉक करना और लॉस ना बुक करना। ये है आपका रिलायंस नेक्स्ट वीक में। नीचे की हम इसमें चर्चा नहीं करते और मैं सिंपल सी बात आपको बताऊंगा, जो टू फोर एट वन पे है ये, अगर छोटा मैं टाइम फ्रेम लगा के आपको नजदीक का एस एल बताता हूँ, ठीक है, बाय साइड का ही, सॉरी बाय साइड का ही आपको ट्रेड लेना है। और सिंपल सी बात है, यहाँ पे ट्रेड नहीं लेना। Let it cross two five two five double zero, ठीक है, सी एम पी इसको क्रॉस होने दीजिए, एस एल डालिए टू फोर एट जीरो, और जो मैंने आपको तीन टारगेट बताए हैं उसके लिए प्ले करिए। रिलायंस में ब्रेकआउट है, इसमें कोई दो राय नहीं है, और ये ब्रेकआउट फेल हो जाएगा अगर ये पच्चीस सौ के नीचे ही बना रहता है तो। बस सिंपल सिंपल सी बात है, ठीक है। और यहां तक तो मुझे लगता है जाएगा पच्चीस सौ साठ, ठीक है, पच्चीस सौ साठ इसका इमीडिएट टारगेट है, टू फाइव सिक्स जीरो, इसके बाद टू सिक्स डबल जीरो, और ये तीसरा टू सिक्स सेवन जीरो जो मैंने आपको बताया, ये तीन इसके टारगेट। आप टॉप देखिए ना, टारगेट निकालते कैसे, ये देखिए, एक तो ये, तो ये कितना निकल के आ रहा है टू फाइव सिक्स जीरो, इससे पीछे फिर ये एक रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है यहाँ पे, जो यहाँ पे दिख रहा होगा आपको ये, और ये सपोर्ट और ये रेजिस्टेंस, तो ये लाइन भी आपकी एक दूसरे नंबर का टारगेट निकल के आ रही है, ये पहले नंबर का टारगेट निकल के आ रहा है, ये तीसरे नंबर का टारगेट निकल के आ रहा है। ये है टू फाइव सिक्स जीरो, ये है टू सिक्स डबल जीरो, ये है टू सिक्स सेवन जीरो। एक एक को ऊपर क्रॉस करता जाए, क्लोजिंग देता जाए, अगला वाला ओपन होता जाएगा। ये है एक रास्ता और ये है उसमें बीच के स्पीड ब्रेकर, और इस लाइन को क्रॉस करने के बाद आप इस रास्ते पे चल पड़े हैं, तो इनको स्पीड ब्रेकर को आप टारगेट मान के चलिए, पहला, दूसरा, तीसरा, एस एल लेके चलिए। सीधी सी बात है, पच्चीस सौ के ऊपर बाय करूंगा और जो ब्रेकआउट वाली क्लोजिंग है उसको लगाऊंगा मैं एस एल, उसके नीचे जाएगा तो no buy at all, simple. I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा। Trading is a probabilistic approach, इसको समझिए। हंड्रेड परसेंट मार्केट में कुछ नहीं होता है, एस एल लेके चलिए, आपका कुछ प्रॉफिट बनता है, बुक करते चलिए, ठीक है। चलिए, thank you very much. किसी का सगा नहीं है भाई मार्केट, और मार्केट का कोई जीजा फूफा नहीं होता जिसकी वो बात मानेगा। Thank you very much.